अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मारिया खान Ammanat.com के प्लेटफॉर्म से और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग जो देख रहे हैं खैरियत से होंगे, खुश होंगे, खैर आफ़ियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि Nova City Peshawar के हवाले से कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चंस हैं, क्यूरीज हैं जो कि लोग आ, हम सब लोगों को बहुत ज़्यादा भेज रहे हैं, बहुत ज़्यादा पूछ रहे हैं। तो मैंने सोचा कि एक ऐसी वीडियो होनी चाहिए जो उन तमाम कंसर्न्स को जो है एक तो आप लोगों को उसके जवाब दे सके और आप लोगों को थोड़ी सी मेंटल क्लैरिटी हो जाए इस प्रोजेक्ट के हवाले से, ठीक है। तो इसमें जो सबसे पहली चीज़ है वो फॉर्म्स के बारे में मैं बात करना चाहूँगी आप लोगों से, बुकिंग फॉर्म्स के बारे में। इसमें हुआ ये था कि बुकिंग फॉर्म्स जो हैं वो बैंक्स को दिए गए। तीन बैंक्स थे जिनके बारे में आप लोगों को शायद ना भी बताऊँ, मैं फिर भी बता देती हूँ। H B L, J S bank और बैंक ऑफ खैबर। और इसके साथ साथ इसकी ब्रांचेस भी बताई गई थी बाकायदा कि कौन कौन सी ब्रांचेस में जो है आप लोगों को फॉर्म्स मिल जाएंगे। अब जिन लोगों को डिटेल्स का पता था, जिन लोगों के पास इंफॉर्मेशन थी, एक फॉर्म एक बंदा ही बाय कर सकता था on single on one ID card, ठीक है। तो लोगों ने अपने फ्रेंड्स वगैरह, डिफरेंट लोग जो इन्वेस्टर्स हैं या जो इस काम में पहले से हैं, जो ज़्यादा प्लॉट्स बाय करना चाहते थे, उन्होंने मल्टीपल लोगों को अपने साथ लेके गए, अपनी फैमिलीज़ वगैरह, उन्होंने अपने आईडी कार्ड्स दिखाए, उन सब लोगों ने अपने लिए फॉर्म्स ले लिए। तो इस तरह की सिचुएशन की वजह से फर्स्ट डे जो है बहुत ज़्यादा इसकी, फर्स्ट सेकेंड डे बहुत ज़्यादा इसकी हाइप क्रिएट हुई, तमाम के तमाम जो है फॉर्म्स वो बैंक से सोल्ड आउट हो गए। अब Nova City के ऑफिस से ये फॉर्म्स बैंक्स में जा चुके थे। अब ये एक ऐसी चीज़ है, जब Nova City ने वो बैंक्स में वो फॉर्म्स दिए तो वो एक सिचुएशन कंट्रोलेबल है, ठीक है। लेकिन वंस एक चीज़ जो सेलर्स के पास से बायर्स के पास जा चुकी है तो वो सिचुएशन Nova City कंट्रोल नहीं कर सकता, या हम लोग जो मार्केटिंग एंड सेल्स पार्टनर्स हैं Nova City के, हम लोग भी इस चीज़ को कंट्रोल नहीं कर सकते, ठीक है। उसके बाद जो बाकी लोग हैं उन लोगों को पता चला तो उन्होंने उन फॉर्म्स को जो है फिर बाय किया। अब जो उन लोगों ने बाय कर लिया है वो अपनी उनकी मर्जी है कि वो उसको दस हज़ार में बेचें या बीस हज़ार में बेचें या पच्चीस हज़ार में बेचें। हम लोग खुद इवन दो Nova City के मार्केटिंग एंड सेलिंग पार्टनर्स हैं, बट स्टिल हम लोगों ने भी बाहर से बीस पच्चीस हज़ार तीस हज़ार के फॉर्म्स बाय किए हैं क्योंकि हम लोगों को भी ज़रूरत थी, हमें बैंक से नहीं मिले, ठीक है। And this is a fact जो मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ, इट्स नॉट समथिंग जो I am just saying it for no reason. ये ऐसा ही हुआ है। मैंने खुद जो है ट्वेंटी थाउजेंड थर्टी थाउजेंड के रेंज में खुद फॉर्म्स बाय किए हैं, कुछ मेरे क्लाइंट्स को चाहिए थे, उन लोगों को मैंने दिलवाए हैं। तो ये ही रेट चल रहा है अभी, ठीक है। और बहुत सारे लोगों ने इस चीज़ के ऊपर कंप्लेन की कि आप लोगों ने ब्लैक में जो है फॉर्म्स को बेचना स्टार्ट कर दिया। ऐसा नहीं है। अगेन एक दफ़ा जो चीज़ बायर्स के पास जा चुकी है वो आगे उसको किस रेट पे सेल करते हैं उनकी मर्ज़ी है। फिर मार्केट में एक रेट स्टार्ट हो जाता है, एक ट्रेंड स्टार्ट हो जाता है कि इस रेट के ऊपर जो है फॉर्म्स मिल रहे हैं। इस चीज़ को कोई भी कंट्रोल नहीं कर सकता। और वो जो लोग पहले बाय कर चुके हैं टू सर्टन एक्सटेंट हम उनको गलत नहीं कह सकते क्योंकि वो सुबह जल्दी उठे, उन्होंने जाके बैंक में से फॉर्म बाय किए, इन्होंने उनकी मर्जी है वो उसको जिस मर्जी रेट के ऊपर बेचें, राइट।
सो, ये एक चीज़ है जिसके बारे में मैं लोगों को बताना चाहती थी, क्योंकि बहुत सारे लोग गुस्सा हुए, इस तरह के मैसेजेस हम लोगों को आए, कॉल्स आए कि हम लोगों को फॉर्म्स नहीं मिल रहे हैं, फॉर्म्स किधर हैं, फॉर्म्स सोल्ड आउट हुए हैं, इसी वजह से जो है वो अभी इस टाइम पे मार्केट में है। अगर कुछ लोगों ने ऐसा भी कहा कि बैंक वाले जो हैं वो दे नहीं रहे हैं, ऐसा नहीं है। जल्दी ही सारे के सारे फॉर्म्स जो हैं वो सोल्ड आउट हो गए थे, बिकॉज ये न्यूज़ मार्केट में बहुत जल्दी फैल गई थी कि फॉर्म्स वगैरह का हिसाब किताब होगा और इस तरीके से होगा। और फॉर्म्स इसलिए भी इम्पॉर्टेंट थे क्योंकि ये पाँच हज़ार का फॉर्म जो बैंक से लिया जा रहा था, इसके ऊपर सत्तर हज़ार रुपये जो है वो जमा करवाने हैं और लोगों ने जमा करवाए हैं। और फिर बैलेटिंग का प्रोसेस होगा, ठीक है। बैलेटिंग के प्रोसेस में जिस बंदे का नाम आ जाता है, ऑफकोर्स फॉर्म जो है आईडी कार्ड के साथ सबमिटेड है, उस फॉर्म्स वो फॉर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट है। जिन लोगों के जिन लोगों के नाम आ जाते हैं बैलेटिंग में, उनका जो वो सेवेंटी फाइव थाउजेंड का फॉर्म उनको पड़ा है वो डेढ़ लाख में एडजस्ट हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद जो है बाकी बुकिंग प्रोसीजर वगैरह स्टार्ट होगा। तो वो itself in itself of course forms की बहुत ज़्यादा वैल्यू थी, एक हाइप क्रिएट हुई हुई थी, इसी वजह से वो बिके हैं, राइट। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ, क्योंकि वो फाइव थाउजेंड का फॉर्म सेवेंटी फाइव थाउजेंड में कन्वर्ट हो गया था और हो गया है। और फिर उसके बाद जिन लोगों का नाम आया बैलेटिंग में आएगा, अभी तक बैलेटिंग हुई नहीं है, जब बैलेटिंग में नाम आएगा तो वो डेढ़ लाख में एडजस्ट हो जाएगा, यानी कन्वर्ट हो जाएगा वो डेढ़ लाख में। तो of course this is something जो लोगों को काफ़ी अट्रैक्ट की, अपील किया इस चीज़ ने, और लोगों ने बाय कर लिया और कुछ लोगों ने अपने पास रखे हुए हैं। और इस चीज़ में हम किसी को ब्लेम नहीं कर सकते वो कि वो किस प्राइस में अब उन फॉर्म्स को बेच रहे हैं, because those forms are valuable, first thing. अब दूसरी एक और चीज़ जो है वो ये कि इसकी हाइप क्यों इतनी ज़्यादा क्रिएट हुई हुई है मार्केट में nova City Peshawar की, और इसका रीज़न ये है कि सप्लाई एंड डिमांड की बात है। इसमें सप्लाई कम है, डिमांड बहुत ज़्यादा है। दस हज़ार प्लॉट्स हैं, पचास हज़ार लोग हैं जो उसको बाय करना चाहते हैं। इस तरह की सिचुएशन में जो है हाइप क्रिएट होती है, because these are valuable plots. This is a very valuable project for the people who are living in Peshawar, even in Islamabad, जो uh, किसी ऐसी जगह पर जो है इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, अपने घर बनाना चाहते हैं, जो इस्लामाबाद से भी करीब हो, पेशावर से करीब हो, मर्दान के करीब हो, Charsadda, नौशहरा, इन तमाम लोकेशंस के करीब हो। ऑफ कोर्स उन लोगों के लिए वो एक बहुत अट्रैक्टिव स्पॉट है to get their own house, to get their own plot. इसी वजह से उसकी इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से जो है इसकी मार्केट में हाइप क्रिएट हुई भी है और इसको किया नहीं गया, ये वैल्यूएबल है। और बहुत से जो लोग हैं उनका जो एक और मेजर कंसर्न था, मुझे पिछले दो तीन दिनों से जो है मुसलसल मैसेजेस के ऊपर एक आई थिंक पेशावर का न्यूज़पेपर है, आज न्यूज़ के नाम से उसके स्निपेट्स जो है वो भेजे जा रहे हैं, जिसमें जो है पीडीए की तरफ से इस तरह से बात आई है कि Nova City फ्रॉड है। ऐसा नहीं है। उसी के नेक्स्ट डे भी एक और न्यूज़पेपर आया है जिसमें उस न्यूज़ को क्लैरिफाई करके बताया गया है कि Nova City completely approve project है, ठीक है, उसमें कोई इशू नहीं है। वो वाला न्यूज़पेपर भी आ चुका है मार्केट में, जो आ, जो फिर मैं लोगों को आगे से सेंड करती हूँ जब वो मुझे भेजते हैं कि Nova City अप्रूव नहीं है, राइट। सो ये एक चीज़ है, properly do your research before even claiming such things. इस तरह के इश्यूज कोई भी सोसाइटी, कोई भी प्रोजेक्ट लॉन्च हो, ज़रूर आते हैं, फॉर द टाइम बीइंग होते हैं। और at the end of the day जब प्रोडक्ट अगर अच्छा हो तो फिर वो सारे के सारे जो है प्रोडक्ट की uh, कोई भी प्रोडक्ट हो उसी के हक में वो सारी नेगेटिविटी उसी की तरफ ट्रांसफ़र हो जाती है, बिकॉज ये प्रोजेक्ट वाकई एक लीगल प्रोजेक्ट है, ठीक है। इसकी लोकेशन के हवाले से काफ़ी ज़्यादा लोग कंफ्यूज थे और उसके लोकेशन को लेके बहुत ज़्यादा लोगों ने जो है सबसे ज़्यादा मेन इशू ही लोकेशन के ऊपर क्रिएट किया गया उसके फॉर्म्स वाली सिचुएशन के बाद कि इसकी लोकेशन गलत है और इसकी लोकेशन में कोई इशू है। तो इस चीज़ को भी मैं एड्रेस करना चाहूँगी। मोस्ट ऑफ यू जो लोग इस्लामाबाद में रहते हैं और पिंडी में रहते हैं उन लोगों को शायद ये चीज़ पता हो या नहीं कि इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है वो फ़तेह जंग में आता है, लेकिन उसका नाम इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट है और वो तकरीबन uh, कुछ ही किलोमीटर्स के फासले पे है इस्लामाबाद से, ठीक है। अब हम लोग जो है रोज़ाना, हम लोगों का अगर ऑफिस डी एच ए या बहरिया में है, बहरिया रावलपिंडी में, डी एच ए टू इस्लामाबाद में, तो हम लोग रोज़ाना तकरीबन थर्टी टू फोर्टी फाइव मिनट्स का ट्रैवलिंग टाइम पीरियड है हमारा आने जाने का, और वो तकरीबन कह लें कोई बीस तीस किलोमीटर बनता है। हम लोग रोज़ उस डिस्टेंस को कवर करके ऑफिस आते हैं और अपना काम करते हैं। कहने का मकसद ये है कि it is in the close proximity of Islamabad, right. Even के जो इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट है जिसकी वजह से जो है लोग इजीली ट्रैवल कर पाते हैं। जो इसकी लोकेशन है nova city Peshawar की, वो है Charsadda Interchange और नौशहरा के बीच में, मोटरवे M-1 के ऊपर ये लोकेटेड है। अब ऑफ कोर्स ये एक बहुत अच्छी लोकेशन है उन लोगों के लिए जो पेशावर में रहते हैं, किसी ऐसी जगह पे इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, रहना चाहते हैं, जो कि जो डिफरेंट और भी जो शहर है, मर्दान हो गया, नौशहरा हो गया, चारसदा हो गया, इस्लामाबाद हो गया, मल्टीपल जो सिटीज़ हैं उसके लिए ईजिली एक्सेसिबल हो, तो वो लोग जो हैं ऑफ कोर्स वो चाहेंगे कि वो किसी ऐसी जगह पे इन्वेस्टमेंट करें। और काफ़ी लोगों ने बोला कि चारसदा नौशहरा पेशावर में नहीं आता, तो आप लोग उसी एग्जैक्ट लोकेशन क्यों नहीं बता रहे, आप लोग ये क्यों कह रहे हो पेशावर के अंदर है। पहली बात तो ये कि पेशावर के अंदर जगह नहीं है कि वहाँ पे इस तरह की सोसाइटी बनाई जा सके, राइट। और जो उसकी लोकेशन भी है वो पेशावर के इतने क्लोज प्रॉक्सिमिटी के अंदर है कि it does not matter that much कि वो पेशावर के अंदर नहीं है, क्योंकि वो बहुत करीब है। जैसे कि मैंने अगेन आप लोगों को एग्जांपल दी है इस्लामाबाद से डी एच ए आने की, ये आ, मतलब एक रूटीन का ट्रैवलिंग टाइम पीरियड है जो हम लोग सारे हमारे ऑफिस में जितने भी लोग हैं इस्लामाबाद के रहायशी वो ट्रैवल करते हैं, and it is very normal, it's not that much of a big deal. तो ये कुछ फैक्ट्स हैं जो आप लोगों को पता होने चाहिए। फिर काफ़ी ज़्यादा जो है इसकी लोकेशन के हवाले से मज़ीद भी जो डिटेल्स हैं आहिस्ता आहिस्ता आप लोगों को रिवील कर दी जाएंगी। और मैं उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो के थ्रू बहुत सारे आप लोगों के जो कुछ कंसर्न्स हैं, क्वेश्चंस वगैरह हैं, आ, कुछ क्यूरीज कन्फ्यूजन्स थे प्रोजेक्ट को लेके, वो आप लोगों के सॉर्ट आउट हो गए होंगे। और again I will say this one thing कि uh, जब भी कोई इस तरह की चीज़ हो कोशिश किया करें कि आप लोग खुद से रिसर्च करें, ठीक है। जो प्रॉपर हर बंदा जो है आप लोगों को प्रॉपरली गाइड नहीं कर सकता, ठीक है। कोशिश करें ऐसे लोगों को ढूंढें जिनको प्रोडक्ट का नॉलेज है, जिसको वो सेल कर रहे हैं, ठीक है, उनको नॉलेज है, वो आपको सही तरीके से गाइड कर सकेंगे। क्योंकि ये एक नॉर्मल चीज़ है, कभी भी कोई नेगेटिविटी मार्केट में आती है किसी भी चीज़ को लेकर तो सब लोग बहुत जल्दी उस न्यूज़ की तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं, विच इज़ फाइन। लेकिन कोई भी जो आई बिलीव एक समझदार इंसान है वो कोशिश करेगा कि किसी भी हाइप को फॉलो ना करे, वो एग्जैक्ट फैक्ट्स की तरफ जाए और चीज़ों को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करे, because once they do that उनको फिर पूरा एक पिक्चर नजर आना स्टार्ट हो जाता है किसी भी चीज़ का कि okay these are the facts and figures, of of a certain thing, of a certain project, और it's not that much of an issue. तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों के जो है काफ़ी हद तक सवाल जो हैं आप लोगों को उसको जवाब मिल गए होंगे। फर्दर कोई भी आप लोगों के क्वेश्चन हैं, कन्फ्यूजन हैं, feel free to contact, number screen के ऊपर आप देख सकते हैं, उसके ऊपर कॉन्टैक्ट कीजिए। और उसके अलावा कमेंट्स में भी आप लोग हम लोगों को बता सकते हैं कि आप लोगों को कोई भी सवालात हैं, कोई भी बात है जो आप पूछना चाहते हैं, जो मेक श्योर कि वो रियल क्यूरीज हों। और जब मुझे लगा कि वो आ, मुझे जैसे इस तरह इस दफ़ा फील हुआ कि ये कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं तो जिसके जवाब लोग वाकई ढूंढना ढूंढ रहे हैं, जानना चाहते हैं, तो मैंने इसके ऊपर वीडियो बना ली, ठीक है। तो उसी तरह के जो जेन्युइन आप लोगों के क्वेश्चंस हैं, मेक श्योर कि आप लोग कमेंट्स में मेरे से पूछें। इंशाल्लाह I will make another video on that, जिसके ऊपर फिर मैं आप लोगों को उन सवालात के भी जवाब दे दूंगी, ठीक है। For more details contact on the number given on the screen and until next time, अल्लाह हाफिज़।
Ammanat.com, Pakistan's first investment portal. मशवरा अमानत है।